Hello everyone, good afternoon. कैसे हो आप सभी? Welcome back to Doubtnut. As promised आज हम क्या करने जा रहे हैं? आज हम करने जा रहे हैं कंस्ट्रक्शंस, राइट? कहा था आप लोगों से, सुबह भी बोला था, इनफैक्ट परसों की क्लास में यानी सैटरडे को भी बोला था कि डोंट वरी, मंडे से पक्का हम कंस्ट्रक्शन शुरू करने जाएंगे। एंड मॉर्निंग क्लास में भी बोला था कि जिसको भी कंस्ट्रक्शंस करनी है वो भाई दो बजे वाली क्लास पक्का से अटेंड करना, ठीक है। तो हम आज पहली बार पढ़ने जा रहे हैं कंस्ट्रक्शंस, राइट? बेसिक सी बातें तो आप जानते ही हो कंस्ट्रक्शंस के बारे में, यानी कि कंपास का यूज कैसे होता है, प्रोटेक्टर का यूज कैसे होता है ना, ये तो आप शुरू से ही पढ़ते आ रहे हो, यानी फ्रॉम सिक्स्थ स्टैंडर्ड पढ़ते आ रहे हो, राइट? कि एंगल कैसे बनाना है, कोई आर्क कैसे ड्रॉ करनी है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे बनाना है ना, ये सब बेसिक बातें आपको पता होनी चाहिए एंड आपको मालूम भी है, है ना, राइट? सो अब तो आप 10th स्टैंडर्ड की कंस्ट्रक्शंस पढ़ने आ रहे हो, तो उसमें हमें जो जो चीजें पढ़नी है आज हम वो देखेंगे, ठीक है। सो रेडी, एक्साइटेड? भाई आपका इतना पसंदीदा टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, हर बार कमेंट सेक्शन में आता था मैम कंस्ट्रक्शंस करवाइए, कंस्ट्रक्शंस करवाइए, तो आज तो फुल अटेंशन के साथ आप from the starting to the end last तक लेक्चर देखोगे, पक्का प्रॉमिस। चलें आगे फिर, चलिए तो फटाफट से आगे बढ़ते हैं और एक बार टाइम टेबल देख लेते हैं। सुबह दस बजे से आप लोगों की क्लासेस स्टार्ट हो जाती हैं। सो टेन ओ क्लॉक होती है आप लोगों की मैथ्स की class and then eleven, twelve and one P M तीन लगातार होती हैं साइंस की क्लासेस। देन टू ओ क्लॉक फिर से मैथ्स की क्लास होती है एंड then थ्री ओ क्लॉक होती है साइंस की क्लास, ठीक है। और ये सारी क्लासेस होती हैं daily, that is Monday to Saturday, है ना। ओके, देन बारी आ जाती है हमारी सेकेंड हाफ बैच की, that is the evening batch. वो होता है फाइव ओ क्लॉक से start, five o'clock and six o'clock होती है साइंस की क्लास, देन सेवन ओ क्लॉक होती है मैथ्स की class, then eight and nine P M होती है अगेन साइंस की क्लास, ठीक है भाई। चलो, सो टाइम टेबल नोट कर लिया, तो अब एक बार फटाफट से ये देख लेते हैं कि लाइव क्लास क्विज कॉन्टेस्ट में हमें करना क्या है। So live class quiz contest में कुछ स्पेशल मेहनत नहीं करनी है, डेली जैसे लाइव क्लासेस अटेंड करते हो वैसे ही अटेंड करनी है। उसमें जितनी लाइव क्विजेज होंगी उसमें पार्टिसिपेट करना है एंड लाइव क्विजेज में पार्टिसिपेट करने से होगा क्या भाई, लाइव क्विजेज में पार्टिसिपेट करोगे तो क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस होंगे, है ना। आप लोग देखते भी हो कि हम लोग अभी क्या कर रहे हैं, टू ओ क्लॉक वाली क्लासेस में we were doing revision of concepts through quiz, यानी क्विज की मदद से हम कॉन्सेप्ट रिवाइज कर रहे हैं, राइट। सो हम एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, यानी जितने ज़्यादा क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करोगे उतने ही एग्जाम की प्रिपरेशन स्ट्रांग होगी एंड एग्जाम में मार्क्स आएंगे अच्छे, राइट। सो क्विज का मेन मोटो ये है और कॉन्टेस्ट है, सो डेफिनेटली भाई पढ़ाई के साथ साथ थोड़ी पॉकेट मनी अर्न करने का मौका मिल रहा है। क्या है वो?
प्राइजेस मिलेंगे आप लोगों को, है ना। चलिए तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं हमारी आज की first quiz and it's quiz time and our first question is, ध्यान से रीड करना इस क्वेश्चन को, और इस क्वेश्चन का आपने यूज किया हुआ है कहाँ, सर्कल्स वाले चैप्टर में, एंड हमने सर्कल्स भी रिवाइज कर लिया है ना, तो इसीलिए कंस्ट्रक्शंस थोड़ा बाद में करवाया जा रहा है, पहले ट्राइंगल्स रिवाइज करवाया, देन सर्कल्स रिवाइज करवाया, तो उन्हीं का ही क्या है यूज होगा इस चैप्टर में। क्या है, a pair of tangents can be constructed from a point P to a circle of radius 3.5 situated at a distance of dash from the center. Okay, next one. To draw a pair of tangents to a circle which are inclined to each other at an angle of 35 degree, it is required to draw the tangents at the endpoints of those two radii and the angle between which is, यानी एंगल बिटवीन द रेडियस पूछा गया है, जो दो रेडियाई हैं उनके बीच का एंगल पूछा गया है। तो सोचो फटाफट से फिगर ड्रॉ करो एंड कोशिश करो कि क्या होगा वो एंगल। एंड हम लोगों ने सर्कल्स में ये सारी बातें ऑलरेडी पढ़ रखी हैं, तो आपको अगर ओके चलिए जी टाइम्स अप, तो अगर सर्कल्स वाला चैप्टर याद है, है ना, रिवाइज करा था हमने, याद है, तो अगर सर्कल्स वाला चैप्टर याद है तो ये दोनों क्वेश्चंस बड़े ही आसानी से आप लोग कर पाओगे, राइट। देखो क्या है question, a pair of tangents. अब आप सोचो कि मैम हम सर्कल्स पढ़ रहे हैं, कंस्ट्रक्शंस पढ़ रहे हैं, तो भाई सर्कल्स और ट्रायंगल्स इन दोनों चैप्टर्स का यूज होने वाला है, यानी इन दोनों चैप्टर्स के कुछ कुछ पॉइंट्स हम लेंगे, यूज करेंगे और उन्हीं का ही हम क्या करेंगे यहाँ पे हेल्प होगी हमें to construct different things. Clear? चलो, a pair of tangents can be constructed from a point P to a circle. ठीक है, तो एक सर्कल ले लिया हमने जिसका सेंटर है O, जिसका सेंटर है O, एक क्या कंसिडर कर लिया हमने सर्कल, और वो बोल रहे हैं कि point P that is outside the circle. ठीक है, point P is outside the circle और हमें क्या करना है, रेडियस है हमारे पास, रेडियस है हमारे पास suppose O R that is 3.5 centimetre. ठीक है, हमारे पास रेडियस है 3.5 सेंटीमीटर एंड हमसे क्या पूछा गया है कि the distance of this point from the centre, यानी कि सेंटर से डिस्टेंस पूछा गया है, तो ओपी पूछा गया है। ओपी क्या होगा, अब देखो ये टेंजेंट है हमारी P R, okay P R क्या है हमारा टेंजेंट है, राइट। तो यहां पे कहीं ये ऐसे आ रहा है, ठीक है, ओके, सो ये this P R is our tangent, clear.
ये कुछ ऐसे आ रहा है, ठीक है ना। सो ये पी आर यहाँ पे क्या है, ओके, ये तीन तीन लाइन बन रही हैं बट कोई बात नहीं। पी आर क्या है हमारा, ये वाली लाइन इज आर टेंजेंट, ठीक है। यहाँ पे ये क्या है, टेंजेंट है। अब आप जानते हो कि टेंजेंट में, चलो दोबारा ही ड्रॉ कर लेते हैं फिगर, नो प्रॉब्लम। चलिए एक बार फिर से ड्रॉ करते हैं, ठीक है। हमें क्या दिया है, एक सर्कल दिया है, ओके, क्या हो रहा है, हमें ये सर्कल दिया है, okay let's draw a circle, ठीक है। ये एक सर्कल है, ये सेंटर है ओ, ओके ओके, चलो इधर देखो, अगर ये एक सर्कल है O, सर्कल विद सेंटर ओ, ठीक है, ये इरेज नहीं हो रहा है, कुछ इशू है। यहाँ पे देखिए ये एक सर्कल है विद सेंटर ओ, ठीक है। वो क्या बोल रहे हैं कि हम एक टेंजेंट बना रहे हैं from the point outside the circle, ठीक है। यहां से हमने एक टेंजेंट बनाई, ओके, एट पॉइंट आर, और ये पॉइंट है पी, क्लियर, ठीक है। अब ये रेडियस हो गया हमारा O R, this O R is radius, right. ये ओ आर क्या है हमारा, रेडियस है। और हम जानते हैं कि the angle between the tangent and the radius at the point of contact is 90 degree, है ना, हमने पढ़ा है सर्कल्स वाले चैप्टर में, राइट। सो ये वाला एंगल क्या होगा, 90 डिग्री, ठीक है। ये क्या हुआ, 90 डिग्री हुआ, क्लियर। अब वो पूछ रहे हैं कि the distance of the point from the centre वो क्या होगा, यानी ये ओपी क्या होगा। देखो अगर हमारा रेडियस उन्होंने दिया हुआ है 3.5 सेंटीमीटर, राइट, उन्होंने रेडियस दिया हुआ है 3.5 सेंटीमीटर, रेडियस अगर 3.5 सेंटीमीटर दिया हुआ है तो वो पूछ रहे हैं कि ओपी क्या होगा। अब देखो ये अगर हमारा 90 डिग्री है and this triangle, triangle POR, ये क्या हो गया, एक राइट एंगल ट्राइंगल, है ना। तो ट्राइंगल्स में हमने क्या पढ़ा है, ट्राइंगल्स में हमने पढ़ा है कि in a right angle triangle the side opposite to 90 degree वो क्या होती है, लॉन्गेस्ट साइड होती है, राइट। सो ये ओपी क्या होगी, सबसे बड़ी होगी। सो ओपी जो होगी वो 3.5 से तो बड़ी होगी, राइट। ओपी जो होगी वो 3.5 से क्या होगी, बड़ी होगी। तो बाकी के जो सारे ऑप्शंस हैं वो गलत हो जाएंगे, लेकिन हमारा ऑप्शन ए ही सिर्फ सही होगा कि उसका जो डिस्टेंस है वो 3.5 से ज्यादा होगा, और ज्यादा क्या है यहाँ पे 5 है, बाकी सब क्या है 2, 3, 3.5, ये तो सब छोटे हैं और ये इक्वल है। तो ये नहीं होंगे, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन ए करेक्ट होगा। क्लियर, ठीक है। सो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन ए। चले आगे, ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? To draw a pair of tangents to a circle which are inclined to each other at an angle of 35 degree. ठीक है, एक सर्कल कंसिडर किया, उस पे हम टेंजेंट्स ड्रॉ कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे हमने क्या ड्रॉ करी? टेंजेंट्स ड्रॉ करी, एक पॉइंट से हम जा रहे हैं, टेंजेंट्स ड्रॉ करी। ठीक है, ये पॉइंट P से दो टेंजेंट्स ड्रॉ करी एंड उन टेंजेंट्स के बीच का एंगल इज गिवन 35 डिग्री, यानी ये वाला जो एंगल है ये है 35 डिग्री। क्लियर? ठीक है, अब ये सेंटर O है और ये क्या है? रेडियसेस हैं। ठीक है, और ये एंगल कितने होंगे? ये 90 डिग्री होगा, ये भी 90 होगा। एंड अगर सर्कल्स वाली आपने क्विज अटेम्प्ट की थी तो उसमें आप लोगों को समझाया गया था क्या कि ये जो क्वाड्रिलेटरल बना O R P L, O R P L, ये क्या बनता है? एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, है ना, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बनता है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का क्या मतलब होता है कि the sum of opposite angles is 180 degree, है ना। सो ये 35 और ये वाला एंगल अगर मैं इसे x मान लूं तो इन दोनों का सम क्या होगा? 180, यानी कि 35 degree plus x is equal to 180 degree. So x क्या आ जाएगा? 180 degree minus 35 degree, that is x is equal to 145 degree. यानी कि the angle between the radius वो क्या होगा? 145 डिग्री, इसीलिए ऑप्शन डी क्या हो गया हमारा? सही हो गया। क्लियर? सो ऑप्शन, uh, क्वेश्चन 2 का आंसर है ऑप्शन डी, दैट इज 145 डिग्री। अब आप कहोगे कि मैम इस सब चीजों का यूज कंस्ट्रक्शन में कहाँ से है, तो थोड़ी देर वेट करो, उसके बाद देखेंगे कि कहाँ यूज है और कैसे हम सर्कल्स के ऊपर टेंजेंट कंस्ट्रक्ट करने में इनका यूज करेंगे। क्लियर? ठीक है, चलिए तो सबसे पहली चीज हमें इस चैप्टर में क्या सीखनी है? हमें सीखनी है to divide a line segment in a given ratio m is to n. Clear? हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में सेक्शन फॉर्मूला देखा है, है ना, हमने सेक्शन फॉर्मूला देखा है that is to divide a line in a given ratio, यानी एक पर्टिकुलर रेशो हमें दी गई थी और उसके हमें कोऑर्डिनेट्स बताने होते थे, राइट, हमें करना होता था, राइट। तो अब यहाँ पे हम कंस्ट्रक्ट कैसे करेंगे, यानी वो पॉइंट आएगा कैसे? हमें एक लाइन दी है हमें, ठीक है, कोई भी पर्टिकुलर मेजरमेंट की लाइन दी गई है, जैसे 5 centimetre line segment, 5 centimetre, 6 centimetre, 7 centimetre, हमें एक लाइन सेगमेंट दी गई है और उसको हमें क्या करना है, डिवाइड करना है इन अ ratio three is to two. ठीक है, तो सबसे दो मेथड्स हैं इसको करने के लिए। फर्स्ट मेथड क्या है, draw any ray A X, यानी कि ए बी कोई लाइन बना लो। सबसे पहले हमें ए बी लाइन दी गई है, सपोज मैं बोल दूं 5 सेंटीमीटर, ठीक है, हमें लाइन सेगमेंट दी गई है 5 सेंटीमीटर, क्लियर? 5 सेंटीमीटर। उसके बाद क्या करो, 5 सेंटीमीटर लाइन ड्रॉ करो। तो सबसे पहले अपना कंपास और स्केल निकाल लीजिए, ठीक है, स्केल और कंपास निकाल लो। स्केल पे क्या करो, पेंसिल से 5 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करो, ठीक है। तो सपोज ये क्या है हमारा 5 सेंटीमीटर की लाइन है ए बी, ठीक है, 5 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर ली हमने। उसके बाद क्या करना है, draw any ray A X making an acute angle with A B, यानी ए बी ये लाइन है, ठीक है, इस पे हमें यहां पे क्या रखना है, कंपास रखना है या फिर प्रोटेक्टर यूज करिए। प्रोटेक्टर का यूज करके आपको क्या बनाना है, एक एक्यूट एंगल बनाना है। यहाँ पे एक्यूट एंगल यानी कि 90 डिग्री से कम, है ना। सो यहाँ पे बनाएंगे एक एंगल, एक्यूट एंगल, और वो ऐसे एक रे पास कर रही है, ठीक है। फटाफट से बनाओ, साथ साथ बनाओ। सो यहाँ पे x हमने ए एक्स एक रे बना दी, ठीक है। उसके बाद सेकंड स्टेप क्या है, लोकेट m प्लस एन, यानी कि 3 प्लस 2 5। सो 5 पॉइंट्स बनाने हैं हमें ए एक्स पे, A one, A two, A three, A four and A five on A X so that they are at the same distance from each other, यानी कि A A one is equal to A one A two is equal to A two A three is equal to A three A four is equal to A four A five, ठीक है। सेम डिस्टेंस होना चाहिए, यानी कि आप यहां पे अपनी कंपास पुट करोगे और जितने साइज की आपकी कंपास एक बार खुली है ना, उसी साइज की हर बार खोलनी है, यानी कि छोटी कर दी बड़ी कर दी, ठीक है। सो कंपास एकदम टाइट होनी चाहिए आप लोगों की, लूज है तो उसे टाइट कर लीजिए फटाफट। चलो यहां पे रखी कंपास और आर्क ड्रॉ करी, यहां पे एक आर्क ड्रॉ कर दी, फिर उसके बाद यहां पे कंपास रखी सेम साइज की, यहां पे आर्क ड्रॉ करी, ठीक है। सो ये पॉइंट हो गया ए वन, ये हुआ ए टू। ऐसे ही करके हमें कितने पॉइंट्स लोकेट करने हैं, m प्लस एन, यानी कि 3 प्लस 2 5 पॉइंट्स लोकेट करने हैं, है ना। सो यहाँ पे फिर से रखा कंपास, आर्क ड्रॉ करी, फिर यहाँ पे रखा आर्क ड्रॉ करी, और फिर ऐसे 5 आर्क्स ड्रॉ करनी है एंड इक्वल मेजरमेंट की ड्रॉ करनी है, ठीक है ना। ओके चलो, तो अभी कितनी हुई है, A three and A four and then A five. फिर से रखी इधर, यहाँ पे आर्क ड्रॉ करी ए फाइव, क्लियर। तो सेम डिस्टेंस की आप मेजर करके देखो, वन वन सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लीजिए, टू टू सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लो, सेम डिस्टेंस होना चाहिए। A A one, A one A two, A two A three and इन सबके बीच का सेम डिस्टेंस होना चाहिए, चाहे वो 1 सेंटीमीटर लो चाहे वो 2 सेंटीमीटर लो, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहे हैं वो, join B A five, बी ए फाइव को क्या कर दो, ज्वाइन कर दो, ठीक है। स्केल से ज्वाइन करनी है, सारी चीजें पेंसिल स्केल से चल रही हैं यहाँ पे, ठीक है। सो स्केल लिया और ज्वाइन कर दिया बी ए फाइव को, ठीक है, ज्वाइन कर दिया। ओके, नेक्स्ट स्टेप क्या बोल रहा है वो, through the point A three, क्योंकि हमारा फर्स्ट नंबर क्या है, थ्री है, ठीक है, तो जो भी हमारा रेशो में फर्स्ट नंबर होगा M is to N, three is to two, तो ए थ्री से एक लाइन ड्रॉ करनी है, draw a line parallel to A five B, यानी कि ए थ्री से, क्योंकि थ्री हमारा फर्स्ट नंबर है, ए थ्री से एक लाइन ड्रॉ करनी है which is parallel to A five. अब हमने पढ़ रखा है लाइंस एंड एंगल्स में when two lines are parallel, दो लाइंस को हम पैरेलल कब बोलते हैं, जब उनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हो, या तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल हो, है ना। तो हम क्या बनाने की कोशिश करेंगे अब, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स बनाने की कोशिश करेंगे। कैसे, देखो यहाँ पे क्या रखो, अब कंपास रखो, कंपास रखा और मेजर किया एंगल, एंगल मेजर किया, देखो कंपास रखा और एंगल मेजर किया, ये एंगल आ गया हमारा, ठीक है। वही सेम कंपास खोली, उतनी ही सेम, चेंज नहीं करनी अब, ठीक है, उतनी ही सेम जो हमने एंगल मेजर किया उतने ही सेम एंगल मेजर करना है ए थ्री पे, क्योंकि कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स बनाने हैं हमें, राइट। सो ए थ्री पे अब कंपास रखो और आर्क लगाओ यहाँ पे ऐसे, ठीक है, कंपास रखी और आर्क लगाई ऐसे, क्लियर। अब ए थ्री पे फिर से कंपास रखी, यहाँ पे कंपास रखी और यहाँ पे पॉइंट मार्क कर दिया, एंगल बन गया हमारा, ठीक है। पहले ए थ्री पे आर्क लगानी है और ए थ्री पे कंपास रख के ये वाली आर्क लगेगी, देन इधर कंपास रख के ये वाली आर्क लग गई, क्लियर। सो ये कुछ ऐसे लाइन जाएगी which is parallel to A five B, ठीक है, बन गई लाइन। वो यही बोल रहे हैं, through the point A three draw a line parallel to A five B by making an angle equal to A A five B, यानी ए ए फाइव बी के इक्वल बनाना है वो हमें एंगल, राइट। तो ये दोनों एंगल्स अगर इक्वल हो गए then they are corresponding angles, corresponding angles हो गए ना, बिकॉज ए एक्स ये था हमारा एक्स, सो ए एक्स क्या है, एक ट्रांसवर्सल बन गया। दैट मीन्स दिस लाइन यानी A three C, A three C is parallel to A five B, right. A three C क्या बन गई, पैरेलल बन गई ए फाइव बी के, है ना। अब वो क्या बोल रहे हैं, ठीक है, then A C is to C B, A C is to C B is three is to two. कैसे बन गई, three is to two ratio में डिवाइड कर दी हमने लाइन। आप मेजर करके देख सकते हो, अगर आप मेरे साथ साथ ड्रॉ कर रहे थे तो मेजर करके देख सकते हो, three is to two ratio बन रही होगी।
कैसे बनी देखो, अब इसका रीजन क्या है, जस्टिफिकेशन क्या है कि हम ऐसे ही मेथड्स क्यों फॉलो कर रहे हैं, हम ये मेथड क्यों फॉलो कर रहे हैं, चलिए देखते हैं रीजन क्या है। देखो अगर इस ट्राइंगल की बात करें, triangle A A three C, किसकी बात करें, triangle A A A three C A, ठीक है, इस ट्राइंगल की अगर हम बात करें और फिर बड़े वाले ट्राइंगल की बात करें, यानी कि triangle A five B A, ठीक है, इन दोनों ट्राइंगल्स की अगर हम बात करें तो आपको दिख रहा होगा एंगल ए कॉमन है, है ना, एंगल ए दोनों में कॉमन है, राइट। और ये वाला एंगल और ये वाला एंगल अभी अभी हमने जस्ट इक्वल बनाया by construction, right. So angle A A three C, A A three C is equal to angle A A five B, right. ये हमने बाय कंस्ट्रक्शन किया, that means by A A rule, A A rule ये दोनों ट्राइंगल्स क्या हो गए, सिमिलर हो गए। और ट्राइंगल सिमिलर होते ही, देखा ट्राइंगल्स का यूज, ट्राइंगल सिमिलर होते ही क्या हो जाती है उनकी corresponding sides in same ratio, है ना। तो यानी कि A A three, A A three upon A three A five is equal to A C upon C B, right, ये हो जाएगा, है ना। और ए ए थ्री क्या है भाई, ये सेम है, यानी कि ये ती, तीन हिस्से हैं, सो थ्री इज टू टू, ये है three is to two which is equal to A C upon C B, और ए सी और सी बी की रेशो भी हो गई three is to two. Clear? So ये मेथड सबको समझ आया कि फर्स्ट मेथड क्या कह रहा है कि जो भी हमें रेशो दी गई है थ्री इज टू टू उनको ऐड करो, थ्री प्लस टू किया फाइव, फाइव डिविजन्स बनाओ और फिफ्थ डिवीजन से यानी लास्ट डिवीजन से यानी ए एम से, ए एम से बी को ज्वाइन कर दो, ए एम से बी को ज्वाइन कर दिया, देन ए एम नहीं sorry A M plus N से ऐड करके, ठीक है। फिर उसके बाद ए एम पे क्या बनाना है हमें, सेम एंगल बनाना है, यानी कि पैरेलल लाइन बनानी है, और जो भी वो ज्वाइन करके पॉइंट आया that is the point which is cutting the line in the ratio three is to two. Clear है? ठीक है, फर्स्ट मेथड सबको समझ आया। चले आगे नेक्स्ट मेथड देखें, फिर क्वेश्चंस भी करेंगे। सबसे पहले दोनों मेथड देखते हैं फिर क्वेश्चन देख करेंगे, ठीक है। चलो, सो ये नोट डाउन कर सकते हो, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि आपको बाद में याद रहे, ठीक है। ओके, चलिए चलते हैं आगे मेथड टू पे।
मेथड टू क्या है, उसमें भी हमें यही करना है, to divide a line segment in the ratio m is to n which is three is to two. Three is to two में ही लाइन को डिवाइड करना है, लेकिन अब तरीका क्या है, डिफरेंट है, डिफरेंट मेथड है, देखते हैं वो क्या है। सबसे पहले draw any ray A X making an acute angle with A B. ठीक है, सबसे पहले तो ए बी बनाएंगे, यानी ए बी हमें क्या बनानी है, फाइव सेंटीमीटर, पहले भी हमने फाइव सेंटीमीटर ली थी। ठीक है, तो सबसे पहले एक ए बी ड्रॉ करो five centimetre, A B five centimetre. ठीक है, स्केल से स्केल लो, पेंसिल लो, एक ए बी लाइन ड्रॉ करो फाइव सेंटीमीटर। किया सबने? चले आगे, फर्स्ट स्टेप देखें। चलिए, so draw any ray A X making an acute angle with A B. A पे क्या बनाना है, एक एक्यूट एंगल बनाना है ए एक्स। ठीक है, सो एक एक्यूट एंगल बनाया with the help of protractor, compass, कैसे भी बना सकते हो। यहां पे गए हम ए एक्स, ठीक है, एक रे बन गई, क्लियर। और जितना एंगल इधर बनाया, सपोज मान लो सिक्सटी डिग्री बनाया, ठीक है, सिक्सटी डिग्री मानना क्या, सिक्सटी डिग्री बना लीजिए, फटाफट बनाइए सिक्सटी डिग्री, आता है सबको सिक्सटी डिग्री का एंगल बनाना है ना। सो सिक्सटी डिग्री एंगल बनाओ और वो एंगल नीचे की तरफ जाना चाहिए, यानी उसकी रे क्या जानी चाहिए, नीचे की तरफ। ठीक है, क्लियर। यहां तक तो सब सेम है, यहां तक तो हमने पीछे भी यही किया था, फर्स्ट मेथड में भी यही किया था कि ए पे क्या बनाना है, एक रे बनानी है A X making an acute angle, तो ये भी मान लिया सिक्सटी डिग्री बनाया था हमने, सिक्सटी डिग्री बनाया, इधर भी एक्यूट एंगल बनाना है, तो any angle less than ninety degree is acute angle, clear. तो सिक्सटी डिग्री इधर भी बना लिया, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, इधर डिफरेंट क्या है, draw a ray B Y parallel to A X by making angle A B Y equal to angle A B, uh, sorry, B A X. अब कैसे, दो लाइंस अभी मैंने बोला पैरेलल कब होती हैं, जब उनके कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होते हैं ना, तो यहाँ पे हमने कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स का यूज किया था, राइट। अब हम किस चीज का यूज करेंगे, लाइन पैरेलल बनानी है, ए एक्स के पैरेलल बनानी है बी वाई, तो हम ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स का यूज करेंगे। जो एंगल यहां पे बनाया सिक्सटी डिग्री, वही सेम एंगल सिक्सटी डिग्री यहां पे भी बना दीजिए। सिक्सटी डिग्री बनाया, आता है ना सबको कंपास से सिक्सटी डिग्री बनाना, चलिए तो बना लिया। उसके बाद ज्वाइन कर दिया, तो ये दोनों लाइंस क्या बन गई हमारी, पैरेलल बन गई, that is B Y. Clear. So हमने क्या बना दिया, हमने बना दिया A x parallel B Y. ठीक है, ये चीज हमने बना दी सेकंड स्टेप में। ठीक है, ओके। लोकेट, और हमने यूज किस चीज का किया, यहां पे यूज हमने किया था किस चीज का, यहां पे यूज किया था हमने कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स का यूज किया था।
ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको साइड बाय साइड ये भी बता रही हूँ कि हम वो कर क्यों रहे हैं। कोई भी चीज रटनी नहीं है, हर चीज के पीछे लॉजिक होता है। कंस्ट्रक्शन में भी हर चीज के पीछे लॉजिक है कि भाई वो कंस्ट्रक्ट हो कैसे गया, मैजिक थोड़ी है कोई, लॉजिक है, हर चीज के पीछे लॉजिक है। यहाँ पे हमने पैरेलल लाइन कैसे बनाई, हमने बनाई ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल की मदद से, ठीक है, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स की हेल्प से, ठीक है, ये बनाया। ओके, उसके बाद क्या बोल रहे हैं वो थर्ड स्टेप में, locate the points A one, A two, A three, यानी हमें थ्री इज टू टू की रेशो में कट करना है। थ्री इज टू टू की रेशो में अगर हमें कट करना है तो लाइन ए एक्स, जो रे ए एक्स है उस पर हमें थ्री इक्वल पॉइंट्स बनाने हैं, ठीक है, जैसे हमने पहले बनाए थे, पहले हमने बनाए थे ऐड करके बनाए थे, ठीक है, अब हम बनाएँगे थ्री इज टू टू, यानी कि पहले नंबर आ रहा है थ्री, तो ए एक्स रे पे हम थ्री इक्वल डिस्टेंस पे पॉइंट्स बनाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पे वन वन सेंटीमीटर का गैप ले सकते हो, टू टू सेंटीमीटर का गैप ले सकते हो, जितना आपका मन करे, लेकिन नीट एंड क्लीन फिगर होनी चाहिए, नीट एंड क्लीन कंस्ट्रक्शन करनी है, ठीक है। ओके चलो, तो डेफिनेटली आएगा इसके ऊपर क्वेश्चन, ठीक है, तो ध्यान से बिल्कुल। ए पे कंपास रखी और एक आर्क ड्रॉ करी ऐसे, ये आ गया ए वन, ठीक है। फिर ए वन पे सेम डिस्टेंस की कंपास रखी और आर्क ड्रॉ करी हमने ए टू, और फिर यहाँ पे ए थ्री, ठीक है। So A one, A two, A three points construct हो गए। देन उसके बाद क्या करना है, उसके बाद क्या करना है, B one and B two, क्योंकि हमारा दूसरा नंबर क्या है टू, ऑन बी वाई, ठीक है। So B one B two draw करने हैं बी वाई पे, तो यहाँ पे भी सेम डिस्टेंस के वन वन सेंटीमीटर टू टू सेंटीमीटर के गैप पे ले सकते हो। लिया, आर्क बनाई, दिस इज बी वन। फिर यहाँ पे आर्क बनाई, कंपास पे रखा, आर्क बनी बी टू, ठीक है। सो ये पॉइंट्स हो गए हमारे, क्लियर। अब क्या फायदा है इसका, इस मेथड में और सेकंड मेथड में कौन सा मेथड बेटर है, अगर आप मेरे से पूछोगे तो मैं बोलूँगी कि बेटा मेथड टू बेटर है। हमेशा हमें मोस्टली क्वेश्चंस में आप यही फॉलो कर पाओगे। क्यों? क्योंकि देखो अभी यहाँ पे वो क्या बोल रहे हैं हमें कि एक लाइन पे ही आपको सारे पॉइंट्स बना देने हैं। अगर मैं आपको बोल दूँ कि रेशो में कट करना है आपको टेन इज टू टू की रेशो में, आपको कट करना है टेन इज टू टू की रेशो में, तो आप क्या करोगे, इस वाले मेथड से अगर सॉल्व करने जाओगे तो आप क्या करोगे, टेन प्लस टू ट्वेल्व, तो यानी कि ट्वेल्व डिविजन्स बनाओगे, है ना। कब तक चलते रहोगे, राइट, चलते ही रहोगे, है ना। ये तो कोई तरीका नहीं हुआ ना, आपका तो पेज भी खत्म हो गया, तब तक आपका बना ही नहीं, क्या पता ट्वेल्व डिविजन्स बनी ही ना हो, राइट। सो इसीलिए फायदा ये है कि टेन एक तरफ बनाओ, टू एक तरफ बनाओ, काम ही खत्म।
ठीक है, ऐसे यहाँ पे 3 एक तरफ बनाई, 2 एक तरफ बनाई, क्लियर। सो मेरे हिसाब से तो ये मेथड आसान रहता है, बाकी आपकी मर्जी में जो आए आप वो मेथड यूज कर सकते हो, बस स्टेप्स करेक्टली फॉलो करने हैं, कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि मेथड 1 क्या है, मेथड 2 क्या है, ठीक है। चलो उसके बाद उन्होंने बोला है कि डिस्टेंस सेम है, ठीक है भाई हमने डिस्टेंस सेम रखा। फिर वो क्या बोल रहे हैं, join A three B two, क्या ज्वाइन करने को बोल रहे हैं, ए थ्री बी टू, ठीक है, A three B two, A three B two scale से ज्वाइन करनी है सारी चीजें, A three B two join कर दिया, और जहां पे ये कट कर रहा है ए बी को, point C, this point C is cutting the line A B in the ratio three is to two, देखो वो यही बोल रहे हैं, then A C is to B C is three is to two, clear. अब इसका रीजन क्या है, कैसे हुआ ये, है ना, देखो इन दोनों ट्राइंगल्स को देखो, इन दोनों अगर ट्राइंगल्स की बात करें, क्या है ये triangles, triangles A C A three and triangle क्या है ये, बी सी बी टू, ठीक है। इन दोनों ट्राइंगल्स में अगर देखो तो ये वाला ट्राइंगल और ये वाला ट्राइंगल क्या हो गए, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, है ना। So angle A is equal to angle B, reason हो गया ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, और ये हमने कंस्ट्रक्शन करी है, right. So this is by construction, ठीक है। उसके बाद ये वाला एंगल देखो, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या हो गए, vertically opposite angles, right. So angle A C A three is equal to angle B C B two, क्या हो गए, vertically opposite angles. Vertically opposite angles होते ही by A A rule, by A A rule they are similar, है ना, और सिमिलर हो गए तो यानी कि their corresponding sides are of same ratio, that means A A three क्या हो जाएगा, A A three upon B B two is equal to A C upon B C. So A A three क्या है, 3, तीन हिस्सों में काटा हुआ है उसे, है ना। So three is to two upon A C upon B C, और यही तो हमें दिखाना था और हमने दिखा दिया। सो ये क्या है, हमारी कंस्ट्रक्शन है, ये है हमारे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन, ये है स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन, और ये क्या है, उस कंस्ट्रक्शन की जस्टिफिकेशन। तो कभी-कभी एग्जाम में वो पता है क्या करते हैं, वो बोलते हैं कंस्ट्रक्ट दिस, यानी कि draw, divide the line segment of 5 centimetre in ratio three is to two, write the steps of construction. तो ये है मेथड 1 के स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन, ये है मेथड 2 के steps of construction, and also write the justification. तो ये है जस्टिफिकेशन ऑफ मेथड 2 और ये थी जस्टिफिकेशन ऑफ मेथड 1। सो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, नोट डाउन कर लो एंड फिर हम चलते हैं क्वेश्चंस पे। तो ये है मेथड 1, इसको नोट करा फटाफट से, चलें आगे, चलिए, तो ये है मेथड टू, इसको भी प्लीज नोट कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि पक्का पक्का क्वेश्चन आएगा, श्योर श्योर है क्वेश्चन आने के लिए, आने की गारंटीड है इसमें से, मतलब कोई भी एक मेथड आप फॉलो करके कर सकते हो, और जस्टिफिकेशन भी आनी चाहिए, क्योंकि एग्जाम में कभी कभार वो बोल देते हैं जस्टिफाई और कंस्ट्रक्शन, तो कैसे जस्टिफाई करोगे कि हमने क्या किया ऐसे, ठीक है, क्लियर है। चलें क्वेश्चंस देखें। अब आ रहा है ना सबको कंस्ट्रक्शन समझ, तो आसान है, बस क्या करना है, पेंसिल स्केल कंपास का तो इस्तेमाल करना ही है भैया ना, उसके बिना तो नहीं होगा, ठीक है। चलिए ओके, अब ये क्वेश्चन देखो, Draw a line segment of length 7.6 centimeter and divide it in the ratio five is to eight. Five is to eight, देखो अगर मैं मेथड वन से सॉल्व करने जाऊंगी तो मुझे कितनी डिविजन्स बनानी पड़ेंगी, five plus eight that is thirteen, तो भाई उतनी तो मेरे बोर्ड पे पूरी भी नहीं आएंगी। मैं मेथड टू का यूज करूंगी, ठीक है। सो मेथड टू का यूज करेंगे हम। मेथड टू का क्या यूज है देखो कैसे, 7.6 की लाइन सेगमेंट ड्रॉ करिए, चलो फटाफट से ड्रॉ करो। 7.6 A B, 7.6 centimetre draw कर लिया, ठीक है। ए बी ड्रॉ किया, 7.6 किया सबने ड्रॉ। थोड़ा सा नीचे ड्रॉ करती हूं मैं क्योंकि ये ऊपर लिखा हुआ है ना। ओके, सो यहां पे ओके, चलो तो 7.6, 7.6 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करी हमने, किया सबने ड्रॉ 7.6, ठीक है डन। 7.6 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर ली। अब मेथड टू अगर फॉलो करना है तो ए एक्स एक रे बनानी पड़ेगी जिसमें कितनी डिविजन्स करेंगे हम, जिसमें डिविजन्स करेंगे 5 डिविजन्स, राइट, इक्वल डिविजन्स करनी पड़ेंगी लेकिन 5 डिविजन्स करनी पड़ेंगी। तो 60 डिग्री का एंगल बनाया क्योंकि कोई एक्यूट एंगल बनाना है हमें, और ए एक्स एक रे बना ली, ठीक है, बनाया सबने सिक्सटी डि-, 60 डिग्री का एंगल बनाइए, कोई भी एक्यूट एंगल 30, 45, 60 कोई भी बना सकते हो, लेकिन एक्यूट एंगल बनाया, किया सबने। अब कितनी डिविजन्स करनी है, 5 डिविजन्स, है ना। चलो तो यहां से शुरू हो जाओ, कंपास रखो 1 सेंटीमीटर के गैप पे या 2 सेंटीमीटर के गैप पे, 5 डिविजन्स, 1 2 3 4 5, ठीक है भाई, 5 डिविजन्स हो गई। इक्वल डिविजन्स करनी है आप लोगों को। नेम दे दो A one, A two, A three, A four and A five, ठीक है, हो गया। अब उसके बाद सेकंड स्टेप क्या था? सेकंड स्टेप था पैरेलल लाइन बनानी है, ए एक्स के पैरेलल बी वाई बनानी है, राइट। सो क्या होगा, यहाँ पे अगर 60 डिग्री है तो बी पे भी 60 डिग्री का एंगल बनाएँगे, so that alternate interior angles are equal, है ना। तो फटाफट से 60 डिग्री का एंगल बनाओ। यहाँ पे भी कंपास रखा, कंपास ऐसे रखा, आर्क ड्रॉ करी, उसके बाद यहाँ पे एक आर्क लगाई, 60 डिग्री का एंगल बन गया with the help of compass. Protractor से भी कर सकते हो वैसे तो, ठीक है। सो ये बन गया हमारा बी वाई, क्लियर, ओके। अब यहाँ पे कितनी डिविजन्स करनी है? यहाँ पे हमें करनी है 8 डिविजन्स, है ना। सो 1 इक्वल मेजरमेंट की, 2 3 4, फिर आगे और ऊपर लेके जाएँगे, ठीक है। ओके, चलिए देखते हैं अब। ओके, आप लोगों ने बनाई रे, देखो भाई यहाँ पे तो बनने से रही आज, कोई बात नहीं, ट्राई करते हैं फिर से। देखो तीन तीन बन रही है अपने आप ही, आप लोगों की बनी। तो यहाँ पे 8 डिविजन्स करो, ठीक है, फटाफट से 8 डिविजन्स करो। बी वाई ड्रॉ करा, 60 डिग्री का एंगल बनाया और 8 डिविजन्स करी। उसके बाद क्या करना है, ए फाइव और बी एट को ज्वाइन कर देना है, राइट। यहाँ पे भी ऐसे ही किया था, ए थ्री और बी टू को ज्वाइन किया था। यहाँ पे फाइव इज टू एट की रेशो है, तो यहाँ पे ए फाइव और बी एट को ज्वाइन करना है। एंड में क्या करोगे, ए फाइव और बी एट को ज्वाइन कर देना है। उसके बाद जिस पॉइंट पे ये ए बी पे इंटरसेक्ट करेगा, यानी पॉइंट सी पे, तो वो फाइव इज टू एट की रेशो में कट हो जाएगा। क्लियर है? चलो अब लास्ट टाइम फिर से ट्राई करते हैं, देखते हैं बनता है या नहीं। ओके चलिए देखो, ओके फाइनली बना, ठीक है। सो यहाँ पे आंख रखी, फर्स्ट डिवीजन, फिर यहाँ पे compass second division, then third, तो 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8, ठीक है। तो परफेक्ट नहीं है मेरा क्योंकि ऑब्वियसली मेजरमेंट से नहीं किया है, बट आपको प्रॉपर गैप देके करना है, एक एक सेंटीमीटर का दो, चाहे दो दो सेंटीमीटर का दो, ठीक है। उसके बाद ये है हमारा बी एट, तो हमें किसको ज्वाइन करना है, ए फाइव एंड बी एट को ज्वाइन करना है। क्यों? क्योंकि फाइव इज टू एट की रेशो में क्या करना है, उनको कट करना है। तो ज्वाइन किया, और जिस पॉइंट पे वो इधर कट हो रहा है ए बी पे, so this point C is cutting the line A B, line segment A B into ratio five is to eight. Clear है? सो आया सबको समझ? बस ये स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन नोट कर लीजिए, इनको ध्यान रखना है एंड एवरीथिंग इज सॉर्टेड। ठीक है, क्लियर है? आसान है, कुछ मुश्किल नहीं है। चलें आगे। ओके चलो जी, अब बढ़ते हैं आगे अपनी क्विज की तरफ। ठीक है, चलो, तो ये सर्कल्स की कंस्ट्रक्शन जो है वो हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। आज की क्लास के लिए सिर्फ और सिर्फ आप क्या करके आओगे, प्रैक्टिस करके आओगे लाइन सेगमेंट्स को डिवाइड करने की। ठीक है, divide in the ratio one is to two, different line segments लो और अपने आप करके देखो कि डिवाइड वो हो पा रही हैं या नहीं। किसी भी मेथड से करो, दोनों ही आसान है, बट मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि जो स्टूडेंट्स को आसान लगता है ना मेथड, वो लगता है मेथड टू। ठीक है, सो आप भी बताना कमेंट सेक्शन में कि आपको कौन सा मेथड इजी लगा, वन या टू। ठीक है, अभी चलते हैं हम अपनी आज की क्विज नंबर टू पे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, to divide a line segment A B in the ratio four is to seven, यानी एक लाइन सेगमेंट है ए बी जिसको हम डिवाइड कर रहे हैं रेशो में four is to seven. A ray AX is drawn first such that angle BAX is an acute angle and then the points this are located at equal distance on the ray AX and the point B is joined to B किससे join होगा? Okay, next question. To divide a line segment in the ratio five is to eight, first a ray AX is drawn so that angle BX AX is an acute angle and then at equal distances points are marked on the ray such that the minimum number of points is, कितने होंगे minimum number of points? Okay, चलो डिस्कस करें। चलिए देखो क्या बोल रहे हैं वो कि एक लाइन सेगमेंट है ए बी, एक लाइन सेगमेंट है ए बी जिसको हम कट कर रहे हैं फोर इज टू सेवन में। तो मेथड वन की बात कर रहे हैं, ये देखो मेथड वन की क्या बात कर रहे हैं कि एक लाइन सेगमेंट ली ए बी, यहाँ पे एक एक्यूट एंगल बनाया और कितने पॉइंट्स होंगे टोटल, कितने पॉइंट्स बनेंगे, four plus seven that is eleven, total eleven points बनेंगे ना। और जो लास्ट वाला पॉइंट होगा ए इलेवन, उसी से ही तो हम ज्वाइन करते हैं बी को, है ना। फर्स्ट मेथड में यही करा था, तो किससे ज्वाइन करोगे, बी को। B is joined to A eleven, that is option B is correct. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्या है, to divide a line segment A B in the ratio five is to seven. ठीक है, एक लाइन सेगमेंट है ए बी, उसको फाइव इज टू सेवन में कट करना है। अब वो क्या पूछ रहे हैं कि ए एक्स पे मिनिमम नंबर ऑफ पॉइंट्स कितने बनाए जाएंगे, कितने बनाओगे मिनिमम? देखो total five plus seven that is twelve, इतने ही तो बनेंगे, है ना। सो क्या है आंसर हमारा? Option D, that is twelve points बनेंगे रे ए एक्स पे। ठीक है, सो ये आपको स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन याद रखने हैं। अगर स्टेप्स ही याद नहीं है तो कैसे कंस्ट्रक्ट करोगे, है ना। तो थोड़े बहुत क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना, दोनों मेथड से करने की कोशिश करना। एंड कल की क्लास में हम इसका नेक्स्ट कंस्ट्रक्शन सीखेंगे, यानी कि टेंजेंट्स बनाना सीखेंगे ऑन दी सर्कल। क्लियर है? चलिए, तो आप लोग जानते ही हो कि सीबीएसई बोर्ड का वीआईपी कोर्स स्टार्ट हो चुका है एंड आप लोग बहुत बार एक्सपीरियंस भी कर चुके हो कि वीआईपी क्लासेस में टीचर्स आप लोगों के क्लास के अंदर ही डाउट्स ले पाते हैं, इंटरैक्शन हो पाती है। अगर प्रॉपर वीआईपी कोर्स ज्वाइन करते हो तो नोट्स भी प्रोवाइड करवाए जाएंगे, तो नोट करने की टेंशन से बच जाओगे। ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट रेडीमेड नोट्स मिल रहे हैं, that to टीचर्स बना रहे हैं आप लोगों के लिए नोट्स। ठीक है, तो फटाफट से आप लोगों के सामने आ रहा है एक पोल और जल्दी से बता दीजिए कि आप में से कौन-कौन स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हैं वीआईपी कोर्स के लिए। इतने मजे से सब लोग पढ़ रहे हैं ना वीआईपी कोर्स में और टेंशन ही नहीं है भाई, सारी टेंशन तो हमने ले ली नोट्स प्रिपेयर करने की भी। ओके चलिए, सो आई होप कंस्ट्रक्शन अब आपको क्लियर हो गया है एंड बार-बार अब नहीं बोलोगे कि मैम कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन। चलिए, तो आज भी हमने सीखा एंड कल भी हम कंस्ट्रक्शन को ही कंटिन्यू करेंगे दो बजे सेम टाइम पे। Till then bye bye, take care and thank you.